नमस्कार मैं प्रियंका स्थाना आप देख रहे हैं वीके नियूस साल 2020 के पद्म पुरसकारों की घोशना हो चुकी है आपको बता दें कि साल 7 हस्तियों को पद्म विभूशन, 16 शक्सियतों को पद्म भूशन और 118 लोगों को पद्म श्री से नवाजा जाएगा बता दे कि पुरसकारों को पाने वाले लोगों ने अपने जीवन में कुछ ऐसे काम किये हैं जिसके लिए इन्हें देश का सर्वोच चौथे नमबर का पुरसकार दिया जा रहा है आज हम आपको एक ऐसे व्यक्ति की कहानी सुनाने जा रहे हैं जिने पद्म श्री सम्मान मिन ले वाला है बतादे की पद्मिश्री मिलने वाले 118 लोगों में करनाटक के दक्षिर करनर जिले के 68 साल के हरेकाला हजाबा भी शामिल है हरेकाला की फलों की छोटी सी दुकान है जिससे उनकी प्रती दिन की आमदनी केवल 150 रुपे ही हो पाती है लेकिन उन्होंने एक ऐसा काम कर दिखाया है जिसे लाखों की कमाई करने वाले लोग भी आसानी से नहीं करते हैं ये अपनी छोटी सी आमदनी से कुछ ऐसा कर चुके हैं जिसे सुनकर आपको गर्व महसूस होगा दरसल उन्होंने अपनी आमदनी से अपने गाउं के बच्चों के लिए प्रात्मिक और माध्यमिक स्कूल बनवाया और फिल हाल एक विश्विद्याले बनवाने की तैयारी कर रहे हैं बता दे कि हजाबा पढ़े लिखे तो नहीं हैं और वो कभी स्कूल भी नहीं गए लेकिन फिर भी उन्होंने दूसरों को पढ़ाने का बीड़ा उठाया है उन्हें स्कूल खोलने की प्रेणा तब मिली जब उनसे एक विदेशी कपल संत्रे खरीदना चाहता था मगर स्थानिय भाषा के अलावा उन्हें कोई दूसरी भाषा नहीं आती थी जिसके चलते उनकी विक्री नहीं हो पाई इस घटना से हजाबा को बेहत बुरा लगा कि अगर उन्हें भी पढ़ाई की होती तो वो भी उस भाषा को समझ जाते उसके बाद हजाबा ने गाउवालों की मदस से एक स्थानिय मस्जित में एक स्कूल शुरू किया बता दे कि उन्होंने अपने पसीने की गाढ़ी कमाई से साल 2008 में जिला प्रशासन की मदस से दक्षिर कंणड जिला पंचायक के अंतरगत नया पुडु गाउँ में चौदवा मादमिक स्कूल बनवाया हजाबा तीन बच्चों के पिता हैं और वो उस समय हैरान रह गए जब शनिवार को उनका नाम पद्मश्री के लिए चुना गया उन्होंने कहा कि मुझे ग्रहमंत्राले से फोन आया उन्होंने हिंदी में बात की मुझे समझ नहीं आया मगर बाद में दक्षिर कंणड के उपायुक्त कार्याले के एक शक्स ने मुझे बताया कि मैं पद्मश्री अवार्ड के लिए चुना गया हूँ मुझे यकीन नहीं हुआ मैंने ऐसा सपना नहीं देखा था लेकिन मैं खुश हूँ बतादे कि प्रमीर कस्वा नाम के एक आई एफस अधिकारी ने ट्विटर पर ये खबर साजा करते हुए लिखा कि दक्षिर कंणर के फल विक्रेता हजाबा एक दशक से अपने गाउ न्यूब डापू में एक मस्जित में गरीब बच्चों को पढ़ाते हैं बतादे कि 2020 में हजाबा के साथ साथ बियेचियू के विवादे संस्कृत प्रोफेसर फिरोज खान के पिता रमजान खान को भी पदमिश्री सम्मान से नवाजा जाएगा रमजान पिछले 15 सालों से अपने गाउं में गौ सेवा कर रही हैं छेत्र में रमजान खान को मुन्ना मास्टर के नाम से जाना जाता है रमजान खान पिछले साल नवंबर में काशी हिंदू विश्विद्याले के संस्कृत संकाय में अपने बेटे के फिरोज खान की सहायक प्रोफेसर पतपर नियुक्ती से उज्जे विवाद के चलते सुर्खियों में आये थे और वो कृष्ण भक्ती के साथ साथ गौ सेवा को लेकर समर्पित रहते हैं जिसके चलते उन पर काफी खबरे भी बनी थी बताते कि ये पहला मौका नहीं है जब मोधी सरकार में इस तरह का सम्मान दिया जा रहा हो पिछली बार भी कई गरीब तपके के लोगों को इस सम्मान के लिए चुना जा चुका है साथी इससे ये भी साबित हो जाता है कि अगर आप में काबीलियत है तो आपको कोई नहीं रोक सकता फिर चाहे आप किसी भी धर्म के हो या फिर कि आपका नाम किसी विबाद में भी आ चुका हो इस खबर पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में बताईए वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें शेयर करें साथी हमारे चैनल को यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें